परमेश्वर पिता का हम धन्यवाद करते हैं यह बहुमूल्य अवसर के लिए जो प्रभु ने आज हमें दिया है। आज हम प्रभु के वचन के मनन के लिए पढ़ेंगे। तीमुथियुस की पहली पत्री उसका दूसरा अध्याय और एक से लेकर पंद्रह आयत तक हम पढ़ेंगे और उस पर मनन करेंगे।
तीमुथियुस के नाम पौलुस प्रेरित की पहली पत्री, दूसरा अध्याय। अब मैं सबसे पहले यह उपदेश देता हूँ कि विनती और प्रार्थना और निवेदन और धन्यवाद सब मनुष्यों के लिए किए जाएँ, राजाओं और सब ऊँचे पदवालों के निमित्त इसलिए कि हम विश्राम और चैन के साथ सारी भक्ति और गंभीरता से जीवन बिताएँ। यह हमारे उद्धारकर्ता परमेश्वर को अच्छा लगता और भाता भी है। वह यह चाहता है कि सब मनुष्यों का उद्धार हो और वे सत्य को भली भांति पहचान लें, क्योंकि परमेश्वर एक ही है और परमेश्वर और मनुष्यों के बीच में भी एक ही बिचवई है, अर्थात मसीह यीशु जो मनुष्य है, जिसने अपने आप को सबके छुटकारे के दाम में दे दिया ताकि उसकी गवाही ठीक समयों पर दी जाए। मैं सच कहता हूँ, झूठ नहीं बोलता कि मैं इसी उद्देश्य से प्रचारक और प्रेरित और अन्य जातियों के लिए विश्वास और सत्य का उपदेशक ठहराया गया। सो मैं चाहता हूँ कि हर जगह पुरुष बिना क्रोध और विवाद के पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना किया करें। वैसे ही स्त्रियाँ भी संकोच और संयम के साथ सुहावने वस्त्रों से अपने आप को संवारे, न कि बाल गूंथने और सोने और मोतियों और बहुमूल कपड़ों से, पर भले कामों से। क्योंकि परमेश्वर की भक्ति ग्रहण करने वाली स्त्रियों को यही उचित भी है, और स्त्री को चुपचाप पूरी अधीनता से सीखना चाहिए। और मैं कहता हूँ कि स्त्री न उपदेश करे और न पुरुष पर आज्ञा चलाए, परंतु चुपचाप रहे, क्योंकि आदम पहले उसके बाद हव्वा बनाई गई, और आदम बहकाया न गया, पर स्त्री बहकाने में आकर अपराधिनी हुई तो भी बच्चे जनने के द्वारा उद्धार पाएगी, यदि वे संयम सहित विश्वास, प्रेम और पवित्रता में स्थिर रहें।
यहाँ पर प्रेरित पौलुस अपने साथी सेवक तीमुथियुस को पत्र लिखकर इस महत्वपूर्ण बातों को वो बता रहा है जो आज के वर्तमान कलीसिया के लिए या एक मसीह के लिए बहुत ही जरूरीमंद और महत्वपूर्ण बात है, क्योंकि हम ऐसे समय में हम जी रहे हैं। प्रभु का वचन कहता है कि अंत के दिनों में कठिन दिन आएँगे।
और इस कठिन दिनों की शुरुआत हो चुकी है। ऐसे समय में हम सचेत रहकर, जागरूक रहकर हमें मसीह जीवन को जीना है और इसके लिए परमेश्वर अपनी पवित्र आत्मा की सामर्थ्य के द्वारा, अपने बहुमूल्य वचनों के द्वारा हमारे अगुवाई करता है, ताकि हम निर्बल ना हो, हम कमज़ोर ना बने, लेकिन प्रभु के वचन के प्रकाशन के द्वारा उसके प्रकाश में हम चल सके। और इसीलिए प्रभु के वचन हमारे पांवों के लिए दीपक और हमारे मार्ग के लिए उजियाला है। और इसीलिए प्रेरित पौलुस यहाँ पर लिख रहा है कि अब मैं सबसे पहले यह आग्रह करता हूँ कि विनती और प्रार्थना और निवेदन और धन्यवाद सब मनुष्यों के लिए किए जाएँ। जब हमें मसीह यीशु में चुन लिए गए हैं, परमेश्वर ने हमें मसीह यीशु में आशीष के मूल ठहराए हैं। हर जाति के लिए, हर भाषा बोलने वाले लोगों के लिए, हर प्रजाओं के लिए परमेश्वर ने हमें आशीष के मूल ठहराए हैं। हमारे द्वारा परमेश्वर सारे लोगों को आशीष देना चाहता है, इसलिए मसीह यीशु में उसने हमें चुन लिए हैं। और इसीलिए प्रेरित पौलुस कह रहा है कि हर मनुष्य के लिए विनती, प्रार्थना, निवेदन और धन्यवाद तुम करते रहे, न कि सिर्फ़ अपने भाषा बोलने वाले लोगों के लिए या कुछ ऐसे समाज के लिए या जिसे हम पहचानते हैं, जिसे हम जानते हैं उनके लिए इतना ही नहीं, इतना ही काफ़ी नहीं है। हाँ, वो ज़रूरी है कि जिनको हम जानते हैं, जिन व्यक्तियों के विषय में हम अच्छी तरह से जानते हैं, ऐसे लोगों के लिए तो हमें प्रार्थना करना ही है, ऐसे लोगों को हमें सुसमाचार सुनाना ही है। लेकिन जिनको हम नहीं जानते, जो अनजान लोग हैं, अन्य जाति के लोग हैं, जो अभी भी पाप के वश में पड़े हुए हैं, जो मृत्यु के अधीन है, वो नरक के भागी हैं, ऐसे लोगों को हमें बचाना है, ऐसे लोगों के लिए हमें विनती करना है, निरंतर प्रार्थना करना है, हमें जागते रहना है, हमें सोना नहीं है। मसीह में हमें हर पल ऐसे लोगों के लिए निरंतर प्रार्थना, धन्यवाद करना है। यह हमारी जिम्मेदारियाँ हैं और परमेश्वर को यही अच्छा लगता है, अच्छा भाता है। आगे वो लिख रहा है, राजाओं और सब ऊँचे पद वालों के निमित्त इसीलिए कि हम विश्राम और चैन के साथ सारी भक्ति और गंभीरता के साथ जीवन बिताएँ।
जिस देश में हम रह रहे हैं, जिस देश के हम नागरिक हैं, हमारी जिम्मेदारियाँ हैं कि हमारे देश के अगुवों के लिए हम प्रार्थना करें। हमारे देश के बड़ा प्रधान के लिए, राष्ट्रपति के लिए, गुरु मंत्री के लिए, रक्षा प्रधान के लिए, फाइनेंस मिनिस्ट्री के लिए, हर मिनिस्ट्री के लिए हम प्रार्थना करें। क्योंकि अगर हमारा देश स्थिर रहता है, हमारा देश सुरक्षा में रहता है, तो मसीह की कलीसिया भी शांति से, भक्ति के साथ, गंभीरता से जीवन बिताएगी, चैन के साथ जीने पाएँगे। क्योंकि अगर हमारा देश अस्थिर हो जाएगा, देश पर शत्रु विनाश को लाएगा, तो हम भी चैन के साथ जीवन नहीं जी पाएँगे। और इसीलिए ऊँचे पद वालों के लिए हमें प्रार्थना करना है, प्रभु से विनती करना है, और देश की स्थिरता के लिए, स्थिर सरकार के लिए, एक अच्छी सरकार के लिए हमें प्रार्थना करना है जो देश के अंदर सच्चे न्याय को ले, लेकर आए, अच्छे कानून को लेकर आए और सच्चा न्याय हर व्यक्ति को मिले। इन बातों के विषय में हमें निरंतर प्रार्थना करना है, क्योंकि हम देखते हैं कि दुष्ट आत्मा जो है, शत्रु शैतान जो है, जिसके लिए बहुत कम समय बच गया है, इसलिए वो पूरे जोर से, वो पूरा ताकत लगाकर देश के अंदर अशांति या तरह तरह की परेशानियों लाने के वो कोशिश करता रहता है, युक्ति करता रहता है। लेकिन हम मसीह लोग परमेश्वर के ज्ञान को पाकर उनके विरुद्ध में हमें लड़ना है। हम एक योद्धा के रूप में परमेश्वर ने रखा है। शत्रु की हर एक शक्ति पर, उसकी ताकत पर परमेश्वर ने हमें अधिकार दिया है। दुष्ट आत्मा की शक्ति पर परमेश्वर ने अधिकार दिया है। हमें किसी मनुष्य के साथ लड़ना नहीं है। हर इंसान अच्छा है, हर इंसान परमेश्वर की हाथों की रचना है, लेकिन जो दुष्ट है, उस दुष्ट अपनी युक्तियों के द्वारा इंसान को पाप के अंदर लेकर जाता है और विनाश को लेकर आता है। देश को वो नष्ट करने की युक्ति में रहता है, देश को बर्बाद करने की युक्ति में रहता है, देश का अर्थतंत्र को बिगाड़ने की युक्ति में रहता है। और ऐसे बातों को हम जानकर आत्मा में हमें प्रार्थना करना है, आत्मा में निरंतर प्रार्थना करना है। यह कलीसिया की जिम्मेदारी है। कलीसिया जागरूक होकर प्रार्थना करेगी तो देश को बचा पाएगी, देश के उद्धार के लिए वो कारण ठहरेगी। इसीलिए जो ऊँचे पद वाले, जो प्रधान हैं, राजाओं हैं, जिसको परमेश्वर के द्वारा उसकी नियुक्ति की जाती है, ताकि देश के अंदर सच्चा न्याय देश को प्राप्त हो, देश की उन्नति हो, देश के अंदर लोग शांति से जी सकें। हम दुनिया के अन्य देशों में देखते हैं, जहाँ पर तानाशाही है, जहाँ पर अस्थिर सरकार है, वहाँ पर लोग चैन के साथ नहीं जी पाते हैं। लोगों के अंदर शांति नहीं है। दे लोग चिंतित हैं अपने भविष्य के बारे में, लेकिन अगर हम जानते हैं कि परमेश्वर हमें स्थिर सरकार दे, हम प्रभु को धन्यवाद करें। अगर ज़रूरी बातें हैं जिनके लिए हमें प्रार्थना करना है, जो अयोग्य बातें हैं देश के अंदर चल रही है, उनके लिए हमें प्रार्थना करना है कि सारी दुष्टताएँ, सारा अन्याय, भ्रष्टाचार, हर खून खराबी देश से अदृश्य हो जाए, देश से निकल जाए और शांति का राज्य देश के अंदर स्थापित हो। इसलिए हमें हमारे राजाओं के लिए, हमारे प्रधानों के लिए हमें प्रार्थना करना है कि प्रभु उन्हें अच्छा ज्ञान दे, अच्छा देश को चलाने के लिए अच्छा उनको मन दे, ताकि सारे देशवासियों शांति से रह सके। और परमेश्वर का जो महान उद्धार है हमारे देश के लोगों के अंदर वो प्राप्त हो। और इसीलिए तब कलीसिया शांति से, चैन से जीवन बिताएगी और वो हमारे उद्धारकर्ता परमेश्वर का अच्छा लगता है और उसको भाता है। परमेश्वर उन लोगों को प्रसन्न होता है जो अपने देश के लिए प्रार्थना करते हैं, देश के लिए वो लगातार प्रभु से धन्यवाद करते हैं। परमेश्वर ऐसे लोगों को, ऐसे लोगों पर प्रसन्न रहता है। इतना ही नहीं, लेकिन आगे लिख रहा है, जो यह चाहता है कि सब मनुष्य का उद्धार हो और वे सत्य को भली भांति पहचान ले, क्योंकि परमेश्वर एक ही है और परमेश्वर और मनुष्य के बीच में भी एक ही बिचवई है, अर्थात मसीह यीशु जो मनुष्य है। परमेश्वर की इच्छा यही है कि सब मनुष्य का उद्धार हो और वे सत्य को भली भांति पहचान लें। आज सत्य को नहीं जानते हुए काफी लोग, काफी प्रजाएँ लोग बंधुआई में हैं। लोग सत्य को नहीं जानते, इसलिए पाप के अंदर जीवन जी रहे हैं। अंधकार के अंदर उनका जीवन व्यर्थ हो रहा है। लेकिन परमेश्वर चाहता है कि सभी का उद्धार हो और सत्य को भली भांति जान ले। सत्य कौन है? सत्य क्या है? यीशु मसीह ही सत्य है। परमेश्वर का वचन सत्य है। यीशु मसीह संसार का उद्धारक है। इस सच्चाई को हर इंसान पहचान ले। और लिखा है क्योंकि परमेश्वर एक ही है और परमेश्वर और मनुष्य के बीच में भी एक ही विचवय है, अर्थात मसीह यीशु जो मनुष्य है। एक ही विचवय, एक ही मध्यस्थ है। परमेश्वर एक ही है। सब लोग जानते हैं। अन्य धर्मों में भी लोग इस बात से जानते हैं कि परमेश्वर एक ही है, लेकिन इस बात को नहीं जानते कि परमेश्वर और मनुष्य के बीच में एक ही विचवय है। मतलब कि मसीह यीशु पाप से छुड़ाने के लिए एक ही मार्ग है, उद्धार के लिए एक ही रास्ता है, और वो मसीह यीशु है। क्योंकि उसने अपने आप को सबके छुटकारे के लिए दाम में अपने आप को दे दिया और उसकी गवाही ठीक समय पर दी गई। इसलिए प्रेरित पौलुस कहता है कि मैं उसका प्रेरित और उसका मैं सेवक बना हूँ कि अन्य जातियों के लिए विश्वास और सत्य का, सच्चाई का मैं उपदेशक ठहराया गया हूँ। प्रेरित पौलुस कह रहा है, मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, मैं इस बात को मैं ठीक ठीक कह रहा हूँ कि उसी के लिए मुझे उस उद्देश्य के लिए प्रचारक और प्रेरित और अन्य जातियों के लिए विश्वास और सत्य का उपदेशक ठहराया गया है। आज हम इस सच्चाई को जानते हैं कि मसीह यीशु सारे संसार के लोगों के पापों के लिए वो, वो अपने आप को उसने दे दिया, उस, उसने दाम को चुकाया है, अपने आप को उसने दे दिया ताकि हर इंसान का उद्धार हो सके। इसीलिए हम दूसरा कोरिन्थियों पांच उन्नीस में हम पढ़ते हैं कि परमेश्वर ने मसीह में होकर अपने साथ संसार का मेल मिलाप कर लिया और उनके अपराधों का दोष उन पर नहीं लगाया और उसने मेल मिलाप का वचन हमें सौंप दिया है। हर संसार के लोगों के पापों के लिए परमेश्वर ने मसीह के साथ संसार का मेल मिलाप कर लिया है और इनके अपराध का दोष उन पर नहीं लगाता। और इसीलिए प्रेरित पौलुस कह रहा है कि सब लोगों के लिए तुम विनती, निवेदन और प्रार्थना और धन्यवाद करते रहो।
क्योंकि परमेश्वर किसी का भेदभाव नहीं रखता। हर इंसान के लिए उसने अपने बेटे मसीह को दे दिया है और उसके अपराधों को वो अभी नहीं गिन रहा, उस पर दोष नहीं लगा रहा है और यह मेल वचन उसने हमें सौंप दिया है। और उसी की बीसवीं आयत में लिखा है, इसलिए हम मसीह के राजदूत हैं, मानो परमेश्वर हमारे द्वारा विनती कर रहा है। हम मसीह की ओर से निवेदन करते हैं कि परमेश्वर के साथ मेल मिलाप कर लो। अगर आप इस वचन को सुन रहे हैं और आपने अगर परमेश्वर के साथ अपना रिश्ता नहीं बनाया है, मेल मिलाप नहीं बनाया है, आज आपके लिए यह मौका है। हम आपसे निवेदन करते हैं कि परमेश्वर के साथ मेल मिलाप कर लें। उसने हमें राजदूत बनाए हैं। परमेश्वर के राज्य के हम दूत परमेश्वर के सुसमाचार को सुनाते हैं। परमेश्वर ने सबके लिए द्वार को खोला है, जो कोई विश्वास करता है उन्हें अनंत जीवन मिलता है। और इसीलिए प्रेरित पौलुस इस बात को वो समझा रहा है कि एक ही परमेश्वर और इंसान के बीच में एक ही बिचवई है, एक ही मध्यस्थ है, और वो है यीशु मसीह। यहाँ पर कोई धर्म नहीं लिखा है, मसीह मसीह और परमेश्वर ऐसा नहीं लिखा है, किसी धर्म के बारे में नहीं लिखा है, लेकिन इंसान, मनुष्य और परमेश्वर के बीच में, मतलब के ये सच्चाई को हर इंसान जान ले कि परमेश्वर और मनुष्य के बीच में एक ही विचवई है, एक ही मध्यस्थ है, और वो है यीशु मसीह। और इसलिए इब्रानियों सात पच्चीस में हम पढ़ते हैं, इसलिए जो उसके द्वारा परमेश्वर के पास आते हैं वह उनका पूरा पूरा उद्धार कर सकता है, क्योंकि वह उनके लिए विनती करने को सर्वदा जीवित है। मसीह यीशु जो परमेश्वर के पास जो लोग आते हैं वो उनका पूरे पूरा उद्धार कर सकता है। उद्धार करने में वो सामर्थी है, उद्धार उद्धार करने वो वो सामर्थी है, क्योंकि वो उनके लिए विनती करने को सदा सर्वदा जीवित हैं। यीशु मसीह कल, आज और युगानुयुग एक है। वो आज भी जिंदा है, वो आज भी जीवित है, और जो कि परमेश्वर के पास आना चाहता है उनके लिए वो विनती करने को सर्वदा जीवित है। इस सच्चाई को हमें जानना है कि परमेश्वर ने कैसे हमें उसके पास में बुलाया। और आगे वो कह रहा है कि इसलिए मैं चाहता हूं कि हर जगह पुरुष बिना क्रोध और विवाद के पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना किया करें।
वैसे ही स्त्रियाँ भी संकोच और संयम के साथ सुहावने वस्त्रों से अपने आप को संवारे, न कि बाल गुथने और सोने और मोतियों और बहुमूल्य कपड़ों से, पर भले कामों से, क्योंकि परमेश्वर की भक्ति करने वाली स्त्रियों की यही उचित भी है। यहाँ पर हर प्रभु के लोगों के लिए प्रेरित पौलुस इन बातों को लिख रहा है कि इसलिए मैं चाहता हूँ कि हर जगह पुरुष बिना क्रोध और विवाद के पवित्र हाथों को उठाकर प्रार्थना किया करें। यह कोई विधि या नियम नहीं है, लेकिन प्रेरित पौलुस कह रहा है कि अपने पवित्र हाथों को, मतलब कि निर्दोष अवस्था में सच्चाई से बिना कुड़कुड़ाए, बिना क्रोध और विवाद के साथ अपने पवित्र हाथों को प्रभु की प्रभु की ओर उठाकर प्रार्थना किया करें। मतलब कि सच्चाई से अपने हाथों के साथ, प्रभु का वचन कहता है अपने हृदय को भी उसकी ओर उठाए, मतलब कि संपूर्ण हृदय से, निस्वार्थ भाव से प्रार्थना किया करें। और स्त्रियाँ भी बिना संकोच और संयम के साथ सुहावने वस्त्रों से अपने आप को संवारे। यहाँ पर स्त्री लोगों के लिए प्रेरित पौलुस भारपूर्वक वो लिख रहा है कि स्त्रियाँ बिना संकोच और संयम के साथ सुहावने वस्त्रों से अपने आप को संवारे, ना कि बाल गुथने या कुछ सोने चांदी या मोतियों से, बहुमूल्य कपड़ों से। स्त्रियाँ जो हैं वो कलीसिया के अंदर वो अधीनता के साथ डिसिप्लिन में रहते हुए प्रभु की आज्ञा को मानते हुए उसको कलीसिया के अंदर सीखना है और उसके जो संवारने की जो बातें प्रेरित पौलुस यहाँ पर लिख रहा है कि अपना बाहरी जो संवारना है, बाहरी जो दिखावा है, वो ऐसा ना हो जैसे संसार के लोग अपने आप को संवारते हैं, बहुमूल्य सोने चांदी के गहनों से या अपने अलग-अलग स्टाइल से बालों को गुथने से, मतलब कि जो बाहरी जो दिखावा है उसे उससे बच के रहे। मतलब कि अपने आप को अंदर से अपने आ, अपने आत्मिक जीवन के अंदर अपने आप को संवारे।
और संयम के साथ, बिना संकोच के साथ सुहावने वस्त्रों से, धार्मिकता के वस्त्रों से अपने आप को संवारे। हमारा दिखावा बाहर का ना हो, लेकिन हमारे आंतरिक मनुष्यत्व को हम संवारे, जो पवित्रता के, धार्मिकता के साथ उसको संवारे, ताकि वो हमारे जीवन के द्वारा हम परमेश्वर की महिमा करें, ताकि संसार के लोग हम पर दोष न लगाए या हमारा जीवन शैली ऐसी हो जिनके द्वारा परमेश्वर को महिमा मिले। इसलिए पहला पतरस तीन तीन में भी हम पढ़ते हैं, वहाँ पर पतरस विवरण दे रहा है, तुम्हारा श्रृंगार दिखावटी न हो, अर्थात बाल गुथना और सोने का गहना या भांति भांति के कपड़े पहनना, वरन तुम्हारा छिपा हुआ और गुप्त मनुष्यत्व, नम्रता और मन की दीनता की अविनाशी सजावट से सुसज्जित रहे, क्योंकि परमेश्वर की दृष्टि में इसका मूल्य बड़ा है। अपने आप को, हमारा जो जीवन है वो मसीह यीशु में छिपा हुआ है। हमारा गुप्त मनुष्यत्व जो मसीह यीशु में छिपा हुआ है, इस भेद को हम जानते हैं और नम्रता और मन की दीनता से, अविनाशी सजावट से हम सुसज्जित रहे, क्योंकि परमेश्वर की दृष्टि में इसका मूल्य बड़ा है। यहाँ पर पतरस भी जो बहन लोग हैं, उनको जो, उनकी जो सजावट है, उनका जो श्रृंगार है, वो दिखावटी ना हो। मतलब कि जो मूल्यवान सोने गहने या भांति भांति के कपड़े पहनना जो संसार के जो फ़ैशन है, उन, उनके समान नहीं होना है। इसका मतलब ऐसा नहीं कि हम अच्छे कपड़े ना पहने, हम अच्छे कपड़े पहने, अपने आप को संवारे, सुंदर वस्त्रों से अपने आप को संवारे, लेकिन उसके साथ साथ हम अपना आंतरिक मनुष्यत्व जो है, जो परमेश्वर के प्रेम, नम्रता और मन की दीनता से, पवित्र आत्मा के फलों से सजावट करके हमें अविनाशी सजावट से सुसज्जित रहना है। हमें धार्मिकता का वस्त्र परमेश्वर में पहनाता है। हमें स्तुति के वस्त्रों को हम पहनना है। हमारा जीवन स्तुति से स्तुति से भरा है। हमारा जीवन दया से भरा है। हमारा जीवन प्रेम से भरा हो और परमेश्वर की दृष्टि में उसका मूल्य बड़ा है। यहाँ पर प्रेरित पौलुस पुरुष और स्त्री के बारे में लिख रहा है, लेकिन हम शास्त्र के नए नियम के अन्य भागों में हम पढ़ते हैं तो वहाँ पर प्रेरित पौलुस जैसे गलातियों तीन अट्ठाईस में पढ़ते हैं कि मसीह यीशु में ना कोई पुरुष, ना कोई स्त्री, ना नर, न नारी, परमेश्वर सभी को एक समान बनाया है। लेकिन स्त्री के बारे में यहाँ पर जो पौलुस लिख रहा है कि स्त्री को चुपचाप पूरी अधीनता से सीखना चाहिए। मैं कहता हूँ कि स्त्री न उपदेश करे, न पुरुष पर आज्ञा चले, परंतु चुपचाप रहे। इसका मतलब यह है कि परमेश्वर ने हमें मसीह यीशु में पुरुष और स्त्री को एक समान दृष्टि में वो देखता है। मसीह यीशु में ना कोई पुरुष, ना कोई स्त्री, न ना नर, न नारी, लिंग के हिसाब से कोई अलगता नहीं है। मसीह में सब एक है। लेकिन जो स्त्री का जो अधिकार जताने की जो बात है, एक ऑथेंटिक जो बात है, इसका इस्तेमाल जो क्रूरता और लीडरशिप के धाक जमाने की बात जो है, ऐसे रूपों के लिए इस्तेमाल किया गया है। जो स्त्रियाँ अपने स्वभाव के अंदर धाक जमाने वाली या पुरुष पर अधिकार जताने वाली, ऐसा स्वभाव का ना हो, लेकिन नम्र होकर दीनता के साथ कलिसिया में चुपचाप रहे, मतलब के कलिसिया के अंदर सीखे, वो अपनी अधीनता के अंदर डिसिप्लिन में रहते हुए परमेश्वर की बातों को वो सीखे। और इसीलिए प्रेरित पौलुस आदम और हवा का एग्जाम्पल दे रहा है कि आदम पहले, उसके बाद हवा बनाई गई, और आदम बहकाया न गया, पर स्त्री बहकाव में आकर अपराधिनी हुई। पुरुष और स्त्री को परमेश्वर के अधीनता में रहते हुए सीखना है, क्योंकि परमेश्वर ने हमें मसीह में एक किए हैं। और इसीलिए स्त्री को कलीसिया के अंदर वहाँ पर उपदेश देने की बात वो कह रहा है। इसका मतलब ऐसा नहीं कि स्त्रियाँ प्रभु की सुसमाचार को ना सुनाए या स्त्रियाँ कोई उपदेश ना करें, ऐसी बात नहीं है। लेकिन स्त्री को नम्रता से सीखना है, उसको अधीनता में रहते हुए सीखना है, और वो उसके लिए आदर का भाग बता रहा है। लेकिन हम नए नियम में देखते हैं कि यीशु मसीह के समय में भी स्त्रियाँ परमेश्वर के सुसमाचार के भागी हुई। जैसे लूका दस अड़तीस से लेकर बयालीस में हम पढ़ते हैं, वहाँ पर मार्था मरियम जो बहनें थी, उसमें मरियम जो है वो परमेश्वर की शिष्य के रूप में उसके सेवकाई के अंदर सुसमाचार के आ, सुनाने के लिए वो एक शिष्य के रूप में हम देखते हैं।
और रोमियो सोलह अध्याय में हम देखते हैं कि काफी महिलाएँ, काफी बहनें प्रेरित पौलुस की सेवकाई के अंदर वो वो भागी हुई सुसमाचार सुनाने में, कलीसिया के अंदर प्रार्थना में और अगुवाई करने में काफी महिलाएँ को प्रेरित पौलुस याद कर रहा है, उनको अभिवादन दे रहा है, सबको याद कर रहा है। मतलब कि कलीसिया के अंदर कोई ऐसा भेदभाव नहीं है पुरुष और स्त्री के लिए, लेकिन स्त्री को नम्रता से सीखना है, स्त्री को अधीनता में रहना है और उसी के चलते जो संयम और प्रेम और विश्वास में अगर बनी रहती है, पवित्रता में बनी रहती है, तो वो महान उद्धार में वो बनी रहती है। प्रेरित पौलुस इस बात को बताना चाहता है कि कोई भी ऐसा अधिकार ना चलाए, लेकिन पूरे गंभीर गंभीरता के साथ दीनता में प्रभु की शिक्षा को पाकर कलीसिया में सारे लोगों के लिए प्रार्थना निवेदन करना है, सारे लोगों के लिए मध्यस्थी करना है, क्योंकि परमेश्वर की इच्छा यही है कि हर इंसान उद्धार को प्राप्त करे, किसी का नाश ना हो, सब अनंत जीवन प्राप्त करे। परमेश्वर की इच्छा यही है और इसलिए परमेश्वर और मनुष्य के बीच में एक ही बिचवई, एक ही मध्यस्थ, मतलब कि यीशु मसीह, इस सच्चाई को हर इंसान जाने। और इसीलिए हम हमारे देश के लिए, देश के अगुओं के लिए प्रार्थना करना है, सारे देशवासियों के लिए प्रार्थना करना है कि परमेश्वर का राज्य, परमेश्वर की शांति हमारे देश में स्थापित हो जाए और महान उद्धार जो कि सारी पृथ्वी पर प्रकट है और उस उद्धार का अनुभव हमारे हर एक देशवासी कर सके। और इसी आशा और विश्वास के साथ इस वचनों को हम लेकर सभी लोगों के लिए प्रार्थना, विनती, निवेदन और धन्यवाद करें। और हमारे देश के अगुओं के लिए हम ऐसा ही करें ताकि हम शांति से, चैन से हमारी भक्ति गंभीरता से हम कर सकें और परमेश्वर का यही अच्छा लगता है। और परमेश्वर ने हमें इसलिए चुन लिया है कि हम हमारे देशवासियों के लिए हम आशीष का कारण ठहरे। और इस बात को जानते हुए मैं विनती करना चाहता हूँ कि हमारे देशवासियों के लिए हम लगातार प्रार्थना करें। हमारी विनती को सुनने वाला परमेश्वर, जो उत्तर देने वाला परमेश्वर हमें जरूर हमारा प्रतिफल देगा। और इसी वचनों के साथ मैं बताना चाहता हूँ कि परमेश्वर की उस वचनों को हम गंभीरता से लें और जिम्मेदारी के साथ हम हर लोगों के लिए प्रार्थना करें, निवेदन करें और इस शिक्षा को लेकर हम आगे बढ़ें। प्रभु आप सभी को आशीषित करें। आमीन।